हिंदी सिनेमा में एक और Biopic बन रही है जिसका नाम है Sher Singh Rana. Vidhyut Jamwal शेर सिंह का रोल निभा रहे हैं। Sher Singh Rana वो हैं जिसने 25 जुलाई 2001 को डाकू से सांसद बनी Phoolan Devi की उनके घर के बाहर ही गोली मारकर हत्या कर दी थी। ये 1981 में हुए उस बेहमई हत्याकांड का बदला था जिसमें Phoolan Devi ने गांव के 22 ठाकुरों को एक साथ मार दिया था। बदला लेने वाले शख्स का नाम था Sher Singh Rana, जिसने Phoolan Devi की हत्या के दो दिन बाद आत्मसमर्पण कर दिया था। कहानी सिर्फ इतनी नहीं है, केस चल रहा था और शेर सिंह को तिहाड़ जेल में रखा गया, लेकिन तीन साल जेल में रहकर वो फरार हो गया। पहले बांग्लादेश और फिर दुबई होता हुआ अफगानिस्तान पहुंचा। वहां से सम्राट पृथ्वीराज चौहान की अस्थियां लेकर भारत लौटा, फिर जेल गया, जमानत पर छूटा, चुनाव लड़ा, दस करोड़ का दहेज ठुकराया। शेर सिंह की कहानी अपने आप में एक फिल्म है जिसमें भरपूर रोमांच है और एक्शन है। शेर सिंह का जन्म 17 मई 1976 को उत्तराखंड के रुड़की में हुआ था। माता पिता ने नाम रखा पंकज सिंह राणा। छोटे से परिवार में शेर सिंह का एक भाई, माता पिता और पत्नी है। आज बात करेंगे शेर सिंह की जिंदगी की। Phoolan Devi के साथ मध्य प्रदेश के बहमई गांव में ठाकुर समाज के कई लोगों ने तीन सप्ताह तक बलात्कार किया। इसी का बदला लेने के लिए Phoolan Devi ने एक शादी में पुलिस की वर्दी में शामिल होकर 14 फरवरी 1981 को एक साथ 22 लोगों को लाइन में खड़ा करके गोली से उड़ा दिया। इस हत्याकांड को ही बेहमई हत्याकांड के नाम से जाना जाता है। डाकू Phoolan Devi ने बाद में आत्मसमर्पण कर दिया था। बाद में जेल से छूटने पर Phoolan Devi सांसद बन गई। यहीं से शुरू होती है शेर सिंह की कहानी, जब शेर सिंह ने 25 जुलाई 2001 को दिल्ली स्थित सरकारी आवास के सामने गोलियों से भुनकर Phoolan Devi की हत्या कर दी। इस घटना के लगभग दो दिन बाद शेर सिंह ने देहरादून पुलिस के सामने आत्मसमर्पण किया। शेर सिंह ने इस हत्या का चौंकाने वाला खुलासा किया। पुलिस के अनुसार राणा ने बहमई हत्याकांड में मारे गए 22 राजपूतों की हत्या का बदला लेने के लिए Phoolan Devi की हत्या की थी। राणा पर हत्या का केस चल रहा था, वो तीन साल तिहाड़ में बंद रहा। सत्रह फरवरी 2004 को राणा जेल से फरार हो गया। इसके बाद वो मुरादाबाद के एक होटल में रुका और अपने रिश्तेदारों से एक लाख रुपए मांगे। फिर दो महीने वीजा के लिए भारत में ही भटकने के बाद वो बांग्लादेश पहुंचे। वहां उन्होंने 16,500 रुपए में एक सैटेलाइट फोन खरीदा, जिससे बिना ट्रैक हुए वो अपने रिश्तेदारों से आसानी से बात कर सके। इस दौरान रिश्तेदारों से Sher Singh Rana को पंद्रह बीस हजार रुपए हर महीने मिलते रहे। बांग्लादेश से दुबई होते हुए वो अफगानिस्तान पहुंच गए। Sher Singh Rana अफगानिस्तान पहुंचने के बाद वहां से गजनी पहुंचकर ग्यारहवीं शताब्दी के सम्राट पृथ्वीराज चौहान की अस्थियां भारत ले आए। इस दौरान Sher Singh Rana ने 40 मिनट का एक वीडियो भी बनाया, जिसे उसने यूट्यूब पर अपलोड किया था। इस वीडियो में राणा किस तरह से वहां से अस्थियां लेकर आए, ये दिखाया गया है। इस दौरान शेर सिंह लगभग दो साल जेल से फरार रहे। अफगानिस्तान से भारत आने के बाद 2006 में राणा को एक बार फिर कोलकाता के एक गेस्ट हाउस से गिरफ्तार कर लिया गया। इसके बाद दिल्ली की अदालत ने राणा को Phoolan Devi की हत्या के आरोप में 14 अगस्त 2014 को उम्र कैद और एक लाख जुर्माने की सजा सुनाई। लेकिन सम्राट पृथ्वीराज चौहान की अस्थियां जान जोखिम में डालकर भारत लाने के बाद उसकी छवि अलग बन गई और उसे एक हत्या के आरोपी के रूप में ना देखकर अच्छा व्यक्ति समझा जाने लगा। वहीं उनकी बहादुरी की हिंदू क्षत्रिय सेना ने प्रशंसा भी की। इसके बाद दिल्ली हाईकोर्ट ने Sher Singh Rana को अंतरिम जमानत दे दी।
इससे पूरी घटना के बाद Sher Singh Rana ने अपनी मां की मदद से गाजियाबाद के पिलखुआ में पृथ्वीराज चौहान का मंदिर बनवाया, जहां पर उनकी अस्थियां आज भी रखी हुई हैं। इसी दौरान Sher Singh Rana ने स्वर्णों की एक पार्टी बनाई जिसका नाम रखा राष्ट्रीय जन लोक पार्टी। शेर सिंह ने 2012 में उत्तर प्रदेश के जेवर से सुरेश राणा के खिलाफ चुनाव भी लड़ा, लेकिन उसे हार का सामना करना पड़ा। जब इस फिल्म को लेकर फिल्म के डायरेक्टर विनोद भानुशाली से बात की तो उन्होंने कहा, कहानी और राइट्स डायरेक्टर श्री नारायण सिंह के पास काफी टाइम से थे, वो हमारे पुराने दोस्त हैं, इसलिए मैंने जब भानुशाली स्टूडियो कंपनी खोली तो हमने साथ में इस सब्जेक्ट पर काम करना तय किया। बता दें कि शेर सिंह इस फिल्म के बनने को लेकर काफी खुश भी हैं और Vidhyut Jamwal द्वारा उनके रोल प्ले करने को लेकर भी वो काफी एक्साइटेड है। गौरतलब है कि शेर सिंह ने फिल्म में राजपूत डायरेक्टर और एक्टर के होने से खुशी जाहिर की है। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।